Hello, welcome back to my YouTube channel guys. तो फिर से हम लोग आपका स्वागत है मेरे GYAN KOSH चैनल पे। प्लीज अभी आप अगर मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें ज्यादा से ज्यादा। ओके, तो, तो आज हम लोग बात करेंगे CA intermediate day wise planning के बारे में और फुल मोटिवेशंस के बारे में। एज पर न्यू सिलेबस हम लोग सब कुछ कवर करेंगे। हम लोग इस, अ, स्ट्रेटजी में हमारा एक भी चैप्टर स्किप नहीं होगा। हम लोग सारा कुछ करेंगे और एकदम दम लगा के करेंगे, दम लगा के हैसा। इस बार मई 24 में दम, दम लगाएँगे। देखो अब एग्जाम कब तक होते हैं, ऐसे तो अभी टाइम हमारे पास मिनिमम फा-, 40 डेज में मान के चलूंगी, एक दो, एक दो दिन इधर उधर। अगर एक्सटेंड हो गया तो ये हमारा बोनस है, बट अभी कुछ कह नहीं सकते जब तक नोटिफिकेशन नहीं आ जाता है। आज हो सकता है मे बी हमारा इलेक्शंस का, अ, डेट फाइनल होगा, उसके बाद हमको आईसीआई भी क्लेरिफिकेशन दे देगा कि हाँ हमारा एग्जाम कब है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं CA स्टूडेंट के स्ट्रेटजी और एग्जाम के एंजाइटी के बारे में, ठीक है ना। बट देखो मैं एक बात बता दूं कि भाई मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन हाँ मैंने भी, अ, एग्जाम दिए हैं तो मुझे पता है कि इस समय बहुत ज्यादा हमें एनजीसीएस होके बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, ठीक है ना। और मैं जो टेक्निक जो यूज करती थी अपने टाइम पे, वो टेक्निक मैं आपके साथ शेयर करूंगी आज। तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पे आपके सामने एक चार्ट शो हो रहा है, ठीक है ना। ये चार्ट से हम मतलब अब देखो ग्रीन कलर का जो चार्ट है हमको ऐसे बढ़ना है। आज थोड़ा ठीक है, आज से स्टार्ट किया तो थोड़ा कम, एक ही दिन में लोग क्या करते हैं। अब ये वाला देखिए, ये, ये सबसे डेंजरस है कि एक ही दिन बैठेंगे फुल मोटिवेशन के साथ, म-, मारेंगे 14 घंटा 15 घंटे, अगले दिन कम, अगले दिन फिर गायब, ऐसे हो जाता है। फ्लेक्सिबल यहाँ पे भी मतलब देखिए एक दिन कम, थोड़ा एक दूसरे दिन भी मोटिवेशन रहा तो ज्यादा था, फिर कम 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 ऐसे हो गया। नहीं, मुझे ऐसे रहना है। ग्रीन वाला आप, आपको शो हो रहा है, हमको ऐसे हो रहा है ना। एक दिन स्टार्ट तो पहले करें, पहले धीरे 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 कि हाँ आज थोड़ा सा पढ़ा, कल थोड़ा सा और पढ़ा। अगर आप स्टार्ट करते हैं, आप अगर आप सोचिए कि आप दिन भर में 1 घंटा पढ़ रहे हैं, लेकिन वो डेली कर रहे हैं, आपका कब घंटे बढ़ जाए आपको खुद पता नहीं चलेगा गाइस, सच में।
आप आप स्टार्ट ही नहीं करते हो, आप सोचते रह जाते हो कि अरे हमको पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है, बस सोचते ही रह जाते हो, उस पर काम नहीं हो पाता है। तो ऐसे नहीं करना है हमको, पहले स्टार्ट करना है, वो दस मिनट से ही क्यों ना हो, ठीक है ना। तो तो क्या मतलब इतना एग्जाम का टेंशन नहीं लेना है, एकदम दम लगा के जितना ज्यादा हो सकेगा, जितना ज्यादा अगर आप चाहते हैं कि ये अटेम्प्ट हमारा हो तो आप जान लगा दीजिए, कैसे भी करके मुझे पढ़ना है। अब कुछ इसी में मोटिवेशन शायरी महात्मा गांधी जी ने कहा था, आपका भविष्य हमेशा अपने आज क्या किया उस पर निर्भर होता है। एकदम एकदम दिल छू जाने वाली बात कही है कि होते हैं कि लोग बोलते हैं कि अरे मेरा तो कुछ है नहीं, लोग बहाने ही करते रहते हैं, लेकिन आपका आज डिसाइड करेगा कि आप आगे क्या करेंगे, ये बोल रहे हैं। ये देखिए, नीचे गिरना भी बहुत जरूरी है, वह इंसान की अपनी असली औकात दिखाता है। अब इसका क्या मतलब कि आप समझिए कि लोग जैसे सीए में एडमिशन ही का ही मैं बोलूँगी, हो सकता है आपको बुरा लगे। एडमिशन हम लोग ले लेते हैं, फिर उसके बाद क्या होता है, लगता है कि नहीं अरे हम तो बहुत तेज हैं, हम तो कर लेंगे। जब फेल होते हैं, पहली बार फेल का फेलियर का मुँह देखना होता है तो धक्का लगता है कि अरे हम तो कुछ है ही नहीं। फिर उसके बाद इंसान उठता है और लगता है ईगो पे ले लेता है कि नहीं नहीं अब तो मुझे करना ही होगा, कैसे भी कुछ भी हो जाए मुझे करना है। तो ये है, आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, पर आप अपनी आदतें तो बदल सकते हैं ना, और बदली हुई आदतें आपका भविष्य बदल देगी। एपीजे अब्दुल कलाम जी ने कहा है कि आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते। सोचिए कितनी बड़ी बात कर, कह रहे हैं ये। अगर हम अपने डिसिप्लिन में रहते हैं, ये जो आदतें बदलने वाली बात कही है इन्होंने ना, डिसिप्लिन की बातें कर रहे हैं। अगर हम अपने डिसिप्लिन, कुछ नहीं करना है, अगर आप डिसिप्लिन में रहने लगते हैं ना तो आप कब क्या हो जाओगे आपको पता भी नहीं चलेगा, आप आगे ही बढ़ते रह जाओगे। उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकते। ये स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं। एकदम लग जाना है गाइस, दो महीने रह गए हैं, आप एकदम जी जान लगा के पढ़ाई करो और इस बार का अटेम्प्ट अपने फैमिली के लिए, अपने मम्मी पापा के लिए उठो और इस अटेम्प्ट को क्लियर करो, ठीक है ना।
फिर हम लोग चलते हैं सब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं। बहुत ज़्यादा मोटिवेशन हो गया, सब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं। एडवांस अकाउंटिंग पार्ट ए, ये buyback of shares, internal advance accounting का मैंने भी देखा है, जो चैप्टर सब्जेक्ट है बहुत चेंज हो गया है। मतलब पहले जब आ रहा था ना अनाउंसमेंट की एडवांस अकाउंटिंग, मतलब अकाउंटिंग और एडवांस अकाउंटिंग में सिर्फ एक ही हो गया है और पूरा चैप्टर हटा दिया, सिर्फ एस रह गया है। लोगों की बेवकूफी है, ये इतना हार्ड हो चुका है ना। आप सोचो कि पूरा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, हमको तो मतलब पहले जो 20 नंबर के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आते थे उसी में से हमको इतना लगता था कि यार थ्योरी है कैसे होगा, प्रैक्टिकल में तो कभी कैसे भी ये है तो होता है कि चलो ठीक है चैप्टर समझ लिया और उसको हम, ये थ्योरी होता है ना इसमें ज्यादा नंबर मिल नहीं पाते हैं, आपको भी पता होगा ये चीज। तो ठीक है, अब आया हुआ तो कर, करना ही होगा। बाय बैक ऑफ शेयर्स, ये सब जो जितना सारा चैप्टर है ना सेवन, आप इसको दो दिन में कंप्लीट करो, दो दिन में कैसे भी। देखो आप बोलोगे कैसे होगा, लेकिन नहीं होगा तो छोड़ दो फिर, सीए कुछ नहीं होगा फिर, ठीक है ना। यहाँ पे आ गया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का सारा। अब ए एस वन है, हमने पहले भी पढ़ रखा हुआ है, ठीक है ना, मतलब हमने ग्रुप वन में पढ़ा ही है इसको, ए एस टू पढ़ा है, फिर ये टेन पढ़ा है, इलेवन पढ़ा है, और नया में ये फोर है, फाइव है, सेवन है, नाइन, ये सब है। लेकिन जो पढ़ जो पढ़ लिया है हमने उसमें तो हम कमांड हासिल कर ही सकते हैं। फिर ट्वेल्व भी था ग्रुप वन में, थर्टीन भी था, फिर फिफ्टीन नहीं था, सिक्सटीन था, सेवनटीन ये सेगमेंट ये नहीं था, ये सब नहीं था गाइस, तो ये सब पढ़ना पड़ेगा। लेकिन आठ नौ ए एस तो था ही ना, ये ट्वेंटी टू देखो, एडवांस अकाउंटिंग फॉर टैक्सेस, ये डिसकंटिन्यू इंटर, ये सब तो नहीं था, हाँ नहीं था ये सब। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग तो था ना, तो उसको तो हम कर ही सकते हैं, ठीक है। अब ये आ गया कंपनी लॉ। बिलीव मी, आप इसको ना पहले अदर लॉ से स्टार्ट करना, पढ़ाई करना। तो यहाँ पे अदर लॉ है, अदर लॉ पच्चा, अदर लॉ पूरा ये कंप्लीट करके फिर आप यहाँ से चलना, चैप्टर ग्यारह, दस, नौ, आठ, ये और ये, ये मतलब ये वाला, ये स्लाइड, ये वाला स्लाइड हो तो लॉ में आराम से पास हो जाओगे। फिर यहाँ पे टैक्सेशन आ गया, ये हुआ है ना छह दिन में आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा, मतलब छह दिन हम बोल रहे हैं, एक दिन गैप करके आठ दिन देने थे, तो बाप रे चार सब्जेक्ट, ठीक है वो भी सही था।
ये टैक्सेशन है आपका, बेसिक कॉन्सेप्ट, रेजिडेंशियल स्टेटस वगैरह सब कुछ इसमें दिया हुआ है। तो आप इसमें ना फाइव हेड छोड़ दो, फाइव हेड छोड़ के और बाकी जो छोटा छोटा चैप्टर है, मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है इस पे, कौन सा चैप्टर क्या करना है, आप उसी को देख के करिए, इतना ज्यादा करने का जरूरत नहीं है। और जीएसटी का भी मैंने बताया हुआ है उसमें, तो आप वो देखिए और उस, उसी से पढ़िए, ठीक है ना। तो यहाँ तक हमने सब बता दिया गाइस, आप दिल लगा के पढ़िए। देखिए एग्जाम पोस्टपोन का कोई चांस नहीं है, मुझे नहीं लगता है, क्योंकि मैंने एक ट्विटर पे अनुपम जो अनुपम सर जो हैं सीए, वो बोल रहे हैं कि नहीं अभी कुछ कह नहीं सकते आप, सिक्सटी परसेंट चांस है कि नहीं पोस्टपोन होगा, तो आप लोग रुक जाइए। तो ऐसे हम लोग मान के नहीं चल सकते। अब हमारे पास आज कौन सा डेट है, फोर्टीन मार्च है ना, तो गाइस बहुत कम समय रह गया है, तो आप इसको फॉलो करें और देखिए आपको बहुत मतलब पास तो हो ही जाएँगे अगर अच्छे से फॉलो करते हैं। चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, subscribe my channel. Thank you, thank you guys.